बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर यूपी विधान परिषद में समाजवादी पार्टी को सबक सिखाने के लिए बीजेपी कैंडिडेट्स को वोट देने वाले अपने बयान पर सफाई दी है। उन्होंने कहा कि मैं अपने बयान पर कायम हूं, लेकिन मेरे बयान को गलत ढंग से पेश किया जा रहा है। खासकर यूपी में सात सीटों पर हो रहे उपचुनाव में मुसलमानों को बीएसपी से दूर करने के इरादे से कांग्रेस और एसपी मेरे बयान को गलत ढंग से पेश कर रही है। लेकिन मुस्लिम समाज जानता है कि जब कभी भी परिस्थितियों के मद्देनज़र हमने बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बनाई है, हमने अपनी विचारधारा और मूवमेंट के खिलाफ जाकर काम नहीं किया। ये बात भी सभी जानते हैं कि जब भी हमने बीजेपी के साथ मिलीजुली सरकार बनाई है, यहाँ बीजेपी कमज़ोर हुई है। मायावती ने समाजवादी पार्टी पर हमला बोलते हुए कहा कि जब भी सपा सत्ता में आई है, यहाँ यूपी में बीजेपी मजबूत हुई है। इसी वजह से अब भी यूपी में बीजेपी की सत्ता है। बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बनाने के बावजूद भी हमने कभी यहाँ हिंदू मुस्लिम दंगा नहीं होने दिया, लेकिन सपा कांग्रेस सरकार का राज दंगों से भरा रहा। आगे मायावती ने कहा कि गलत खबरें फैलाई जा रही हैं कि बीजेपी और बीएसपी ने उपचुनाव में हाथ मिला लिया है। बुलंदशहर की सीट को लेकर वीडियो वायरल किए जा रहे हैं, ये बिल्कुल गलत है। अभी तक हमने कोई गठबंधन नहीं किया तो उपचुनाव में क्या करेंगे? ऐसे में बीजेपी और बीएसपी की विचारधारा एक दूसरे की विरोधी है तो गठबंधन करके चुनाव लड़ना संभव नहीं हो सकता। मायावती ने कहा कि 2003 में बीजेपी का साथ छोड़कर मुझे अपनी सरकार गंवानी पड़ी। लोग कुर्सी के पीछे भागते हैं, कुर्सी के लिए अपने उसूलों और सिद्धांतों को ताक पर रख देते हैं, लेकिन मैंने कभी अपने सिद्धांतों को नहीं छोड़ा। मैंने जब इनकी बात नहीं मानी तो कुछ ही महीनों में मैंने अपनी सत्ता खुद ही छोड़ दी थी। मैं नहीं मानी तो केंद्र की बीजेपी सरकार ने सीबीआई और ईडी का गलत इस्तेमाल कर मुझ पर दबाव बनाया। मेरे खिलाफ, मेरे माँ बाप और मेरे भाइयों के खिलाफ एक ही दिन में सीबीआई ने रेड की और मुझे काफी परेशान किया। मायावती ने कांग्रेस को भी आड़े हाथों लेते हुए कहा कि साल 2003 में सीबीआई की छापों के बाद सोनिया गांधी ने मुझे फोन कर कहा कि जब हमारी सरकार सत्ता में आएगी तो आपको न्याय जरूर दिलाएंगे। इत्तेफाक से 2004 में कांग्रेस की सरकार केंद्र में आ भी गई, लेकिन उन्होंने न्याय नहीं दिलाया। हमने वादा याद दिलाया कि जांच पड़ताल करके जो सही है हमें न्याय दो, लेकिन कांग्रेस तो बीजेपी की भी बाप निकली। कांग्रेस ने इस मामले को कई सालों तक लटकाए रखा। हमें दबाते रहे, लेकिन हमारे खून में दबना नहीं था। हम सुप्रीम कोर्ट गए और हमें न्याय मिला। मायावती ने बीजेपी के साथ साठगांठ की अफवाहों पर विराम लगाते हुए कहा कि पूरे देश में बीजेपी जैसी संकीर्ण सोच वाली ताकतों का हम साथ नहीं दे सकते और न ही ऐसी ताकतों के साथ मिलकर कभी कोई चुनाव लड़ सकते हैं। लेकिन फिर भी मेरे 29 अक्टूबर के बयान को षड्यंत्र के तहत गलत प्रचार किया जा रहा है और उसकी आड़ में अगर बीएसपी को राजनीतिक नुकसान पहुंचाना कोई चाहता है तो हम इसे किसी भी कीमत पर कामयाब नहीं होने देंगे। इसलिए पहले की तरह आगे भी बीजेपी के साथ मिलकर कोई चुनाव लड़ने का सवाल ही पैदा नहीं होता।
मायावती ने मुस्लिम समुदाय को संबोधित करते हुए काफी स्पष्ट रूप से कह दिया, मैं राजनीति से तो संन्यास ले लूंगी, लेकिन बीजेपी के साथ मिलकर कभी भी चुनाव नहीं लड़ सकती। लेकिन मैं बीजेपी के दबाव में भी राजनीतिक संन्यास नहीं लेने वाली। मैं बहुत मजबूत हूं, बहुत तगड़ी हूं और बहुत ही स्वाभिमानी भी। मैं ये बताना चाहती हूं कि मुझ पर चाहे बीजेपी, कांग्रेस या सपा कितना भी दबाव बनाए, मैं दबने वाली नहीं हूं और ना ही राजनीति से संन्यास लेने वाली हूं। मैं हर मोर्चे पर जातिवादी, सांप्रदायिक, पूंजीवादी और संकीर्णवादी ताकतों का बराबर मुकाबला करती रहूंगी। मैं उनसे तिल बराबर भी घबराने वाली नहीं हूं। जब तक मैं जिंदा हूं, बीजेपी के साथ मिलकर चुनाव लड़ने का सवाल ही पैदा नहीं होता। 2003 में बीजेपी ने जो मेरे साथ किया, उसे मैं कभी नहीं भूल सकती। मान्यवर कांशीराम साहब बीमार थे, अस्पताल में थे, लेकिन फिर भी केंद्र की बीजेपी सरकार ने मुझे बहुत परेशान किया था। दरअसल राज्यसभा में बीएसपी की रामजी गौतम के नामांकन के बाद से ही बीजेपी और बीएसपी के अघोषित गठबंधन की अफवाहें उड़ने लगी थी, क्योंकि बीजेपी ने नोवा उम्मीदवार नहीं उतारा था, लेकिन एसपी ने प्रकाश बजाज का पर्चा भरवा दिया। इसी से भड़की मायावती ने कह दिया था कि समाजवादी पार्टी को सबक सिखाने के लिए चाहे हमें बीजेपी या किसी अन्य पार्टी को ही समर्थन क्यों ना देना पड़ जाए, हम देंगे, लेकिन समाजवादी पार्टी के कैंडिडेट को जरूर हराएंगे। इसी बयान को विरोधियों ने आधार बना लिया, लेकिन अब मायावती ने ऐसे सभी सवालों का करारा जवाब दिया है। Bureau report, the Shudra. साथियों, आंबेडकरवादी पत्रकारिता करने वाले नेशनल बहुजन मीडिया को स्थापित करने में The Shudra की आर्थिक मदद करें। आप सीधे हमारे अकाउंट नंबर में मदद भेज सकते हैं। बेनिफिशरी नेम है The Shudra, अकाउंट नंबर है triple two triple three double zero nine four six eight nine three five seven. I F S C code है R A T N zero V double A P I S. ध्यान दीजिए, I F S C code में आर ए टी एन के बाद जीरो है, ओ नहीं। बैंक का नाम है आर बी एल और ब्रांच है मुंबई। आप हमें eight five nine five seven nine four two two four eight पेटीएम पर यूपीआई के जरिए भी अमाउंट ट्रांसफर कर सकते हैं। पेटीएम, गूगल पे और फोन पे के लिए हमारा एक ही नंबर है eight five nine five seven nine four two two four. जय भीम, जय भारत।